आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारे सामने जो सवाल दे रखा है इसमें हमें बोला है वक्र y बराबर x, x माइनस एक, x माइनस दो, ये तीनों गुणा में है और हमें बोला है x अक्ष तथा कोटियों x बराबर जीरो तथा x बराबर तीन के मध्य स्थित क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो देखो यहाँ से मैं पहले जब भी इसका क्षेत्रफल निकालना होता है ना तो हम समाकलन विधि का उपयोग करते हैं। वक्र दे रखा होता है और कुछ जो है अपने पास परिबद्ध क्षेत्र दे रखा होता है, तो हम समाकलन विधि का उपयोग करते हैं। और समाकलन विधि का उपयोग तब करते हैं जब पहले अपने पास ग्राफ दे रखा हो। तो सबसे पहले जैसे ही मैंने एक कार्तीय तल यहाँ इस तरह से बना लिया, इस कार्तीय तल में मैं इसका ग्राफ बनाऊंगा। तो देखो यहाँ पे मेरे पास y बराबर कितना दे रखा है, x, x माइनस एक, x माइनस दो। यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि यहाँ पे तीन शून्य का आएंगे, एक x बराबर जीरो पे, एक x बराबर एक पर और एक x बराबर दो पर, मतलब ये x अक्ष को तीन बार काटेगा। यहाँ पे मैंने नाम दे दिया, ये x बराबर जीरो है, ये x बराबर एक है और ये x बराबर दो है। इस तरह से मेरे पास ये तीन बार काटेगा। अब सवाल ये उठता है कि ये x अक्ष के ऊपर आएगा, कौन सा भाग ऊपर आएगा और कौन सा भाग नीचे आएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ से आप एक चीज देख सकते हो कि ये अपने पास जो है जब माइनस अनंत से स्टार्ट होगा ना, x को माइनस अनंत पे डाल देते हैं तो ये पूरा जो है अपने पास माइनस अनंत रहेगा, मतलब माइनस अनंत से अपना पास ग्राफ आने वाला है इस तरीके से, ठीक है। ये ग्राफ आया अपने पास और जीरो से गुजरा। अब देखो यहाँ पे जब जीरो से एक के बीच में मान होता है तो आप यहाँ पे देख सकते हो, जब जीरो से मैंने x का मान जीरो से लेके एक के बीच में डाला तो यहाँ पे ये धनात्मक होगा, ये धनात्मक होगा, ये अपने पास ऋणात्मक होगा, ये ऋणात्मक होगा, तो टोटल ऋणात्मक ऋणात्मक गुणा होकर धनात्मक हो जाएंगे, मतलब टोटल मान अपने पास धनात्मक आएगा। तो जीरो से एक में अपने पास आ, अक, ये जो वक्र है ये ऊपर जाने वाला है और वापस से ये एक्स अक्ष को काटेगा तो यहाँ पे फिर से नीचे आएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं जब x का मान एक से लेके दो के बीच में जब आता है ना, तब एक से दो में ये देखो ये धनात्मक होगा, ये अपने पास धनात्मक होगा और ये ऋणात्मक होगा, मतलब एक से दो में ये वक्र जो है नीचे जाने वाला है, लेकिन फिर से ये ऊपर आएगा। क्यों? क्योंकि इसको एक बार दो को और काटना है एक्स अक्ष पे, ठीक है। तो देखो फिर से ये ऊपर आ गया। अब देखो यहाँ पे क्या ये नीचे ही जाएगा क्या? तो हम देख लेते हैं कि x का मान दो से लेके दो से लेके जैसे अनंत पर भेजना है तो तीन तीन बिंदु इसमें रख लिया तो ये भी धनात्मक होगा, ये भी धनात्मक होगा और ये भी धनात्मक होगा, मतलब दो से बड़ा कोई भी बिंदु इसमें रखते हैं ना तो ये धनात्मक जाएगा, मतलब ये फिर से ऊपर चला जाएगा इस तरीके से। इसका ग्राफ मैं ठीक से बना देता हूँ। तो देखो इस तरह से मेरे पास ये ग्राफ आएगा। अब देखो आगे इस, इसका तो ग्राफ मैंने बना दिया, एक्स अक्ष मतलब ये वाला, ये एक्स अक्ष होता है, और ये वाई एक्स होता है, ठीक है। इसमें देखो ये एक्स अक्ष से परिबद्ध है और साथ ही साथ एक्स बराबर ज़ीरो मतलब वाई एक्स से परिबद्ध है, मतलब यहाँ से स्टार्ट होगा। तो इसका ग्राफ भी मैं बना देता हूँ, ये केवल वाई एक्स के ऊपर ही आने वाला है। तो यहाँ से जैसे मैंने स्टार्ट किया और केवल वाई एक्स के ऊपर ऊपर मैंने बना दिया, ये एक्स बराबर ज़ीरो का अपने पास ग्राफ आ गया, इसको कह भी सकता हूँ ये एक्स बराबर ज़ीरो है। इसके बाद मेरे पास वाई एक्स बराबर तीन है तो ये वाई एक्स के बिल्कुल समांतर आएगा और एक्स बराबर तीन से गुजरेगा। तो इसको गुजार के भी बता देता हूँ, जैसे मैंने ये वाई एक्स के बिल्कुल समांतर रेखा खींच दी, ठीक है। और यहाँ पे देखो ये अपने पास कितना है, x बराबर तीन, ये x अक्ष को x बराबर तीन पर काट रहा है तो x बराबर तीन की रेखा आ गई। मतलब अपने को कौन से छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है, एक तो पहला भाग तो ये वाला, ठीक है, दूसरा भाग अपने पास ये वाला, तीसरा भाग अपने पास ये वाला। तो मैं क्या कर सकता हूँ, इस जो अपने पास ये समीकरण दे रखा है वक्र का, इसको मैं समाकलित कर लेता हूँ। इस तरीके से मैं निकालता हूँ समाकलन से, देखो y dx और कहाँ से कहाँ तक करना है, ज़ीरो से लेके तीन तक इसका समाकलन करना है, ज़ीरो से लेके तीन तक इसका समाकलन कर दिया और ये छायांकित भाग का क्षेत्रफल जो आएगा उसको मैंने डेल्टा से निरूपित कर दिया। तो देखो मेरे पास y का मान किसके बराबर था, x गुणा में x माइनस एक गुणा में x माइनस दो। अब इसको थोड़ा सरल कर लेते हैं गुणा करके, तो यहाँ पे ये इससे गुणा होगा तो x की घात दो माइनस तीन एक्स प्लस दो हो गया। इसको फिर से अपन x से गुणा करते हैं तो अपने पास y बराबर कितना आ जाएगा, x की घात तीन माइनस तीन एक्स की घात दो प्लस दो एक्स, ठीक है। ये y की जगह ये मान रख देंगे तो अपने पास आएगा डेल्टा बराबर ज़ीरो से तीन तक इसका समाकलन, ठीक है। और फलन क्या दे रखा है, x की घात तीन माइनस तीन एक्स की घात दो प्लस दो एक्स डी एक्स, ठीक है। अब देखो समाकलन करते हैं तो हम लोग जैसा सब जानते हैं x की घात n का x के सापेक्ष समाकलन बराबर होता है x की घात n प्लस एक बटा n प्लस एक, और चूंकि अनिश्चित समाकलन है तो अचर पद आ जाएगा, यहाँ निश्चित समाकलन है अचर पद नहीं जाएगा। तो देखो यहाँ से मेरे पास क्या आएगा, x की घात चार बटा चार, यहाँ पे देखो तीन एक्स की घात तीन बटा तीन, तो तीन से तीन कट जाएगा, केवल x की घात दो, x की घात तीन बचेगा, ठीक है, ये x की घात तीन बचेगा। यहाँ पे देखो x की घात दो बटा दो और दो से दो कट जाया तो दो x की घात दो केवल बचा इसमें। सीमा जो दे रखी है वो भी इसमें लगा देता हूँ, ज़ीरो से लेके तीन तक। अब इसको सरल कर लेता हूँ तो ये मेरे पास आ जाएगा। देखो सीमा का मान जब तीन रखेंगे तो तीन की घात चार कितना हो गया, इक्यासी बटा चार। जब तीन का मान इसमें रखेंगे तो तीन तीन को तीन बार गुणा करेंगे, यहाँ पे आ गया सत्ताईस। फिर अपने पास तीन की घात दो मतलब अपने पास आ गया नौ, ठीक है। जब जीरो रखेंगे तो ये सारे जीरो के जीरो ही आ जाएंगे, तो कोई लिखने का कोई मतलब ही नहीं है। अब देखो इसका करते हैं आगे, तो डेल्टा बराबर मेरे पास आ जाएगा, यहाँ पे बचा कितना, ये सत्ताईस में से नौ गया अट्ठारह बचेगा, ठीक है। तो इक्यासी बटा चार माइनस अट्ठारह आ गया, लघुत्तम लेंगे तो इक्यासी और ये देखो अठारह चौकू बहत्तर अपने पास आ गया, नीचे चार रह गया। इसके बाद अपने पास इक्यासी में से बहत्तर जाएगा तो नौ बच जाएगा और नीचे चार बच जाएगा, और क्षेत्रफल है तो इसकी इकाई वर्ग इकाई आ जाएगी। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या आ गया अपने पास, नौ बटा चार वर्ग इकाई। और ये छायांकित भाग क्या क्या था, अपने पास जो वक्र दे रखा था Y बराबर x x minus one, x minus दो, एक्स अक्ष तथा कोटियों x बराबर ज़ीरो और x बराबर तीन के मध्य स्थित क्षेत्र का क्षेत्रफल आ गया नौ बटा चार वर्ग इकाई, ठीक है। तो ये अपने उत्तर आ गया, ठीक है, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।